जय हिंद दोस्तों, मैं उपेंद्र कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं आप सभी का अपना चैनल UK Tutorial में। और आज हम लोग पढ़ेंगे भारतीय इतिहास। और भारतीय इतिहास के अंतर्गत जो ghatna chakra का बुक आता है दोस्तों, उसी से मैंने सारे प्रश्नों को लिया है। जो आधुनिक भारत का आज का टॉपिक होगा दोस्तों, वो होगा East India company और Bangal ke nawab. इससे पहले आधुनिक भारत से संबंधित एक वीडियो हम बना चुके हैं दोस्तों। तो सारे जो बुक में दिए हुए हैं टॉपिक, उसको टॉपिक बाई हम लोग बनाएंगे, कंटिन्यू करेंगे ताकि आपको पढ़ने में और क्वेश्चन बनाने में मजा आए। तो चलिए शुरू करते हैं प्रश्नों को। पहला प्रश्न है दोस्तों कि निम्नलिखित में से कौन एक मुगल सम्राट के द्वारा नियुक्त बंगाल का अंतिम गवर्नर था? ऑप्शन ए में कह रहा है दोस्तों सरफराज खान, बी में कह रहा है मुर्शिद कुली खान, सी में कह रहा है अलीवर्दी खान और डी में कह रहा है शुजाउद्दीन मोहम्मद खान। यानी कि देखिए दोस्तों, तो उस समय गवर्नर को सूबेदार कहा जाता है। तो ये कह रहा है कि मुगल सम्राट के द्वारा जो बंगाल का अंतिम सूबेदार किसे नियुक्त किया गया था? तो ये हो जाएगा दोस्तों मुर्शिद कुली खान को नियुक्त किया गया था। आइए इसकी व्याख्या को देखते हैं। व्याख्या में कह रहा है दोस्तों कि मुगल सम्राट फर्रुखसियर के द्वारा, जो उनका कार्यकाल 1717 था, और फर्रुखसियर को देखे दोस्तों तो उसमें घृणित सम्राट भी कहा जाता था। आपको पता होगा जो उत्तर मुगल काल के दौरान आपको देखेंगे पढ़ने को मिलेगा। उसी समय देखें तो फर्रुखसियर ने मुर्शिद कुली खान को बंगाल का सूबेदार नियुक्त किया या गवर्नर नियुक्त किया। और मुर्शिद कुली खान के देखें दोस्तों तो कुछ दिनों बाद मृत्यु हो जाती है। और मृत्यु के पश्चात देखें तो उसका जो जमात था शुजाउद्दीन बंगाल का सूबेदार बना। तो इसको भी ध्यान में रखिएगा, मुर्शिद कुली खान के बाद जो है बंगाल का सूबेदार कौन बना, तो बना था शुजाउद्दीन बना था, जिसे तत्कालीन मुगल सम्राट मोहम्मद शाह रंगीला, जिसे रंगीला बादशाह भी कहा जाता है, के द्वारा मान्यता प्रदान की गई। यानी कि देखिए तो मुर्शिद कुली खान के बाद शुजाउद्दीन बंगाल का सूबेदार बना और जिसकी मान्यता जो मोहम्मद शाह रंगीला ने प्रदान कर दिया कि आप जो हैं सूबेदार हैं बंगाल का, मान्यता दे दिया। अतः मुगल सम्राट के द्वारा नियुक्त जो था बंगाल का अंतिम गवर्नर वो मुर्शिद कुली खान था, यानी कि जिसे डिनोट किया गया था, नियुक्त किया गया था, वो मुर्शिद कुली खान था। तो इस तरह से आप इसकी व्याख्या को देख लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न कह रहा है दोस्तों कि निम्नलिखित में से कौन सा युद्ध था जिसने भारत में ब्रिटिश प्रभुत्व को प्रारंभ किया? ऑप्शन ए में कह रहा है बक्सर की लड़ाई, बी में कह रहा है प्लासी की लड़ाई, सी में कह रहा है मैसूर की तीसरी लड़ाई और डी कह रहा है अठारह सौ स्वतंत्रता का संग्राम, यानी अठारह सौ जो सत्तावन का स्वतंत्रता संग्राम था ये था। तो यहाँ पर अगर देखें दोस्तों कि ब्रिटिश के द्वारा प्रथम अगर कोई ऐसा युद्ध माना जाता है जिसे देखें तो भारत में उनकी उदय होती है और प्रारंभ होती है, तो माना जाता है आपका प्लासी का युद्ध। यानी प्रथम प्रभुत्व स्थापित अगर ब्रिटिशों का किसी से शुरू हुआ है तो प्लासी के युद्ध से हुआ है। जबकि प्लासी का युद्ध जो था दोस्तों एक षड्यंत्रकारी युद्ध जो है वो लड़ा गया था। यानी कि देखें तो रॉबर्ट क्लाइव में जो सेनापति थे उन्होंने एक षड्यंत्र रचा और देखा कि जो यहाँ के जो राजा हैं सिराजुद्दौला, वो उनके अगल बगल जितने भी राज दरबार में लोग हैं उनके खिलाफ ही षड्यंत्र कर रहे हैं और इसी का फायदा उठाते हुए अंग्रेजों ने जो षड्यंत्रकारी लोग थे उनको आपस में मिला लिया और युद्ध में देखें तो उन्होंने विजय हासिल किया। जबकि वास्तविक अगर जो बोला जाता है निर्णायक युद्ध बोला जाता है, जिसे अंग्रेजों के भाग्य का फैसला हुआ और मुगलों के भाग्य का फैसला हुआ, तो देखें आपका बक्सर की लड़ाई होता है। बक्सर की लड़ाई से ही देखिए दोस्तों तो वास्तविक सत्ता की स्थापित अंग्रेजों को प्रारंभ होती है, जबकि न्यू जो रखा गया था वो प्लासी के युद्ध में ही रखा गया था। चलिए इसकी व्याख्या को देखते हैं, क्योंकि आप जब भी क्वेश्चन बनाए दोस्तों तो उससे पहले जो है आप पूरे डिटेल्स में अच्छे से पढ़ लें, पढ़ने के बाद ही क्वेश्चन में हाथ लगाएं। इससे क्या होगा, आपका जो है कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा, आपके क्वेश्चन बनाने की क्षमता भी बढ़ेगी। आइए अब हम लोग व्याख्या को देखते हैं। व्याख्या में कह रहा है कि भारत में ब्रिटिश प्रभुत्व का प्रारंभ जो है वो प्लासी के युद्ध से हुआ। प्लासी का युद्ध जो था दोस्तों वो तेईस जुलाई सत्रह सौ सॉरी तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन को रॉबर्ट क्लाइव के नेतृत्व में अंग्रेजों ने Bangal ke nawab सिराजुद्दौला को पराजित किया। ये डेट इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा, तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन बहुत भी वी आई है, बार बार पूछा जाता है प्लासी का युद्ध कब हुआ था, तो डेट के साथ याद रखना है कि तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन को हुआ था, जिसके नेतृत्वकर्ता रॉबर्ट क्लाइव थे अंग्रेजों की तरफ से, और उस समय Bangal ke nawab थे आपका सिराजुद्दौला, जिसको पराजित करना मतलब पराजित हुए थे या अंग्रेजों के द्वारा पराजित होना पड़ा था। नवाब की सेना के तीन राजद्रोही थे उस समय। कौन कौन था दोस्तों, तो तीनों का नाम याद रखिएगा, मीर जाफर, यार लतीफ़ और राय दुर्लभ के सेना नायक में थी। इन लोग देखे दोस्तों तो उस समय मीर जाफर जो थे वो सेनापति थे और यार लतीफ़ और राय दुर्लभ जो ये दोनों सेना के नायकत्व में थे, यानी सेना के अधीन थे और सेना के प्रमुख में थे और सेना की देखरेख करते थे। नवाब की एक अग्रणी जो टुकड़ी थी उसमें मीर मदन तथा मोहनलाल थे, जो देखें तो वास्तविक रूप से दोनों युद्ध लड़े थे। अगर किसी को बोला जाता है कि प्लासी के युद्ध में जो आपकी सिराजुद्दौला की तरफ से कौन युद्ध लड़ा, तो मीर मदन और मोहनलाल ही लड़े थे। सहसा की एक गोली की रणभूमि में ही मीर मदन मारा गया। यानी सहस कर देखें दोस्तों तो आपको क्वेश्चन पूछा जाता है कि प्लासी के युद्ध में किस सेना नायक की मृत्यु हुई थी, तो हो जाएगा मीर मदन रणभूमि में ही मारा गया था। तो याद रखिएगा मीर मदन, यानी नाम से याद रखा मदन यानी मर गया। रणभूमि में कोई मारा था दोस्तों तो मीर मदन ही प्लासी के युद्ध के रणभूमि में मारा गया था। नवाब जो था दोस्तों सिराजुद्दौला के द्वारा अपने प्रमुख अधिकारियों से षड्यंत्र के दौरान मीर जाफर से उसे पीछे हटने को कहा तथा यह भी कहा कि नवाब को सेना का नेतृत्व जो है सेना अध्यक्षों के हाथों में छोड़कर युद्ध क्षेत्र से चले जाना चाहिए। यानी कि जितने भी षड्यंत्रकारी उस समय जो अधिकारियां थे उन्होंने यहाँ के राजा को बोला कि आप सेना अध्यक्ष यानी मीर जाफर के नेतृत्व में जो है सारी सेना को छोड़ करके आपको यहाँ से चले जाना चाहिए, और यही हार का कारण बना, क्योंकि मीर जाफर ऑलरेडी रॉबर्ट क्लाइव से यानी कि अंग्रेजों से मिला हुआ था। उसे रॉबर्ट क्लाइव कह के बोला था कि जैसे ही आप यहाँ से हमको जिताएंगे आपको यहाँ का राजा नियुक्त कर देंगे। आप जब इतिहास पढ़ेंगे दोस्तों तो आपको यहाँ से और डिटेल्स में जानकारी मिलेगी और उतना अंदर हम अभी नहीं जाना चाहते हैं। यहाँ पर देखिए दोस्तों तो सिराजुद्दौला वापस जो है मुर्शिदाबाद लौट गया, यानी अपने राज्य में लौट गया, यही उसकी हार का कारण बना। और यहाँ पर देखें तो जो मीर जाफर था वो अंग्रेजों से मिला हुआ था और उन्होंने युद्ध लड़ा ही नहीं।
प्लासी के युद्ध ने अंग्रेजों के तत्कालीन सैनिक एवं वाणिज्यिक लाभ प्रदान किए। यानी कि इस समय देखें तो प्लासी के युद्ध से अंग्रेज लोग जो है वो सैनिक और वाणिज्यिक दोनों लाभ प्राप्त हुए, यानी व्यापारिक लाभ हुए और सेना के जो लोग थे उनको अपने अधीन करके उनको लाभ किए, क्योंकि मीर जाफर जो सेनापति अध्यक्ष था वो सारी सेना जो है अंग्रेजों के अधीन कर दिया। इसके कृषि उत्पादन और दस्तकारियों के क्षेत्र में अग्रणी तीन राज्य जैसे बिहार, बंगाल और उड़ीसा में राजनीतिक प्रभुत्व स्थापित करने के लिए पृष्ठभूमि तैयार की। यानी कि इनका देखें दोस्तों तो बिहार, बंगाल और उड़ीसा में राजनीतिक प्रभुत्व जो है स्थापित हुआ, लेकिन वास्तविक जो है वो बक्सर के युद्ध के बाद ही इन पर अधीन होता है और दीवानी अधिकार प्राप्त होता है। इस युद्ध के वस्तुतः देखें दोस्तों तो भारत में ब्रिटिश साम्राज्य की नींव डाली तथा इसे भारत में East India company की पहली निर्णायक सफलता माना जाता है। यानी कि देखें दोस्तों तो पहली बार कोई सफलता मिलती है तो East India company को ये प्लासी युद्ध के बाद ही मिलती है, जबकि सर्वाधिक जो है निर्णायक युद्ध हो बक्सर का युद्ध जो सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में लड़ा गया था वो माना जाता है, जिसमें भारत में वास्तविक रूप से ब्रिटिश प्रभुत्व की स्थापना होती है। तो इस तरह से थोड़ा सा डिटेल्स में दिया हुआ है दोस्तों, तो आप इतना समझ गए होंगे। अगर पर जान रहे होंगे ऑलरेडी तो आपका फिर से रिवीजन हो गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न कर रहा है कि इंग्लैंड की East India company की भारत में प्रथम निर्णायक सैन्य सफलता मानी जाती है। ऑप्शन ए में करा दोस्तों बक्सर का युद्ध, बी में करा प्लासी का युद्ध, सी में करा पानीपत का युद्ध और डी करा हल्दी घाटी का युद्ध। तो यहाँ पर अगर देखें दोस्तों तो आपका आंसर राइट हो जाएगा आपका प्लासी का युद्ध। यानी इंग्लैंड को देखें तो East India company की भारत में प्रथम निर्णायक सैन्य सफलता मानी जाती है तो माना जाता है प्लासी का युद्ध माना जाता है। जबकि यहाँ पर देखें दोस्तों तो यहाँ प्रथम निर्णायक सैन्य सफलता यहीं पर देखो वास्तविक निर्णायक सैन्य सफलता तब वहाँ पर बक्सर हो जाता है, यानी बक्सर का युद्ध हो जाता है। यानी कि वास्तविक रूप से अगर कोई युद्ध जीता गया था तो बक्सर का युद्ध जीता गया था। आगे प्रश्न भी आएगा उसमें देखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न कर रहा है दोस्तों कि प्लासी का युद्ध लड़ा गया था वर्ष। ऑप्शन ए में कह रहा है कि सत्रह सौ इकसठ में, बी में कह रहा है दोस्तों सत्रह सौ सत्तावन में, सी कह रहा है सत्रह सौ साठ में और डी कह रहा है सत्रह सौ सड़सठ में। तो प्लासी का युद्ध लड़ा गया था दोस्तों सत्रह सौ सत्तावन में लड़ा गया था, तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन। याद रखिएगा डेट को, तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है कि सिराजुद्दौला लॉर्ड क्लाइव के द्वारा परास्त हुआ था के युद्ध में, यानी कौन से युद्ध में? ऑप्शन ए करा दोस्तों प्लासी के युद्ध में, बी करा बक्सर के युद्ध में, सी करा मुंगेर युद्ध में और डी करा वांडीवास के युद्ध में। तो यहाँ पर देखें दोस्तों तो सिराजुद्दौला जो थे उस समय लॉर्ड क्लाइव के द्वारा पराजित हुए थे, वो आपका हो जाएगा प्लासी के युद्ध में जो तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन में लड़ा गया था।
प्लासी अगर देखें दोस्तों तो पश्चिम बंगाल के अंतर्गत जगह है और यहीं पर ये युद्ध लड़ा गया था। आगे बढ़ते हैं अगला प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है कि भारतवर्ष में ब्रिटिश साम्राज्य का संस्थापक कौन था? ऑप्शन ए में कह रहा है वारेन हेस्टिंग, बी में कह रहा है लॉर्ड एमहर्स्ट, सी कह रहा है दोस्तों लॉर्ड रॉबर्ट क्लाइव और डी कह रहा है लॉर्ड विलियम बेंटिंक। तो आपको भारत में ब्रिटिश साम्राज्य के संस्थापक माना जाता है दोस्तों लॉर्ड रॉबर्ट क्लाइव को माना जाता है। आपका आंसर यहाँ पर सी राइट हो जाएगा। आइए इसकी व्याख्या को देखते हैं। व्याख्या में कह रहा है दोस्तों कि भारतवर्ष में ब्रिटिश साम्राज्य का संस्थापक रॉबर्ट क्लाइव को माना जाता है, यानी कि लॉर्ड रॉबर्ट क्लाइव को माना जाता है, जिसने प्लासी की युद्ध तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन में Bangal ke nawab सिराजुद्दौला को पराजित कर पहली बार भारत में ब्रिटिश प्रभुत्व की नींव रखी थी। अगला प्रश्न है दोस्तों कि निम्नलिखित में से किसे स्वर्ग से उत्पन्न सेना नायक कहा जा गया है या कहा जाता था? ऑप्शन ए में हो जाएगा दोस्तों अबू कर को, बी में हो जाएगा रॉबर्ट क्लाइव को, सी में हो जाएगा फ्रांसीसी डुप्ले को और डी करा के लॉर्ड कॉर्नवालिस को। तो यहाँ पर अगर देखें दोस्तों तो इसका भी आंसर हो जाएगा रॉबर्ट क्लाइव को। कहा गया कि स्वर्ग से उत्पन्न सेना नायक, क्योंकि इसमें एक प्रभुत्व की जो अलग ही इनके देखें तो एक सीमा थी। ये सेना नायक ऐसा नेतृत्व किया, वैसा षड्यंत्र करा कि पूरे भारत में न्यू जो है अंग्रेजों का रखने का काम किया था। ये कौन थे? तो रॉबर्ट क्लाइव थे। आइए इसकी व्याख्या को देखते हैं दोस्तों। व्याख्या में कहा गया दोस्तों कि क्लाइव एक सैनिक के रूप में जन नेता था, यानी सैनिक के रूप में एक क्या था तो जन नेता, यानी लोगों का नेता था। विलियम पिट का कथ-, यह कथन है कि वह जो है स्वर्ग से उत्पन्न सेना नायक था। किसके विषय में दोस्तों? तो रॉबर्ट क्लाइव के विषय में कहा है विलियम पिट ने कि वह स्वर्ग से उत्पन्न जो है वो सेना नायक है, यानी हेवन बॉर्न जनरल था। अगला प्रश्न दोस्तों, अगला प्रश्न कह रहा है कि प्लासी का युद्ध मैदान कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए हो जाएगा दोस्तों बिहार में, बी में हो जाएगा दोस्तों आंध्र प्रदेश में, सी में करा उड़ीसा में और डी करा पश्चिम बंगाल में। तो यहाँ पर देखेंगे तो जो प्लासी जो है वो आपका पश्चिम बंगाल में है, इसका आंसर डी राइट हो जाएगा। यहाँ पर कह रहा दोस्तों कि प्लासी यानी वर्तमान नाम जो है वो प्लासी है, का युद्ध मैदान पश्चिम बंगाल राज्य के नदिया जिले में भागीरथी नदी के किनारे स्थित है। तो इसको भी ध्यान रखिएगा कि पश्चिम बंगाल के नदिया जिले में भागीरथी नदी के किनारे जो है वो प्लासी नामक जगह है, जहाँ पर प्लासी का युद्ध लड़ा गया था। अगला प्रश्न दोस्तों कि निम्नलिखित में से किसने अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से मुंगेर स्थानांतरित की? ऑप्शन ए में हो जाएगा दोस्तों अलीवर्दी खां, बी में हो जाएगा दोस्तों सिराजुद्दौला, सी में हो जाएगा मीर जाफर और डी में कह रहा है कि मीर कासिम।
तो इसका आंसर देखिए दोस्तों, तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा डी आपका मीर कासिम राइट हो जाएगा। तो यहाँ पर इसका देखें तो डी आपका मीर कासिम राइट हो जाएगा, जिसने मुर्शिदाबाद से मुंगेर को अपनी राजधानी स्थानांतरित की थी। पूरे कहा जाता है दोस्तों कि अगर Bangal ke nawab ओं में एक मीर कासिम ही ऐसा था जो देखें तो अपने पूर्वजों को, यानी कि यहाँ पर जो मुर्शिद को लिखा था उनके बाद कोई ऐसा आदमी माना जाता है तो मीर कासिम ही था, जिसने अंग्रेज़ों से इसे दूर रखने की कोशिश किया था और अंग्रेज़ों को समझ रहे थे अच्छी तरह से कि हमें जो है ये किसी न किसी जाल में फंसाना चाहते हैं। इसी चलते अपने राजधानी को भी परिवर्तन किया था। इसकी व्याख्या को देखते हैं तो मीर कासिम अपनी राजधानी जो था वो मुर्शिदाबाद से मुंगेर ले गया। संभवतः वह मुर्शिदाबाद के षड्यंत्र वातावरण तथा कलकत्ता से दूर रहना चाहता था ताकि अंग्रेजों के हस्तक्षेप के अधीन न हो। यानी वो अपने राजधानी को इसलिए दूर कर लिया ताकि हमको अंग्रेजों का जो हस्तक्षेप है उसकी सहना ना पड़े और इससे हमें अछूता रहना पड़े। इस चलते इन्होंने इसे बचने के लिए किया था। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न दोस्तों कि सबसे अधिक निर्णायक युद्ध जिसने अंग्रेजों की भारत में प्रभुत्व की स्थापित किया था। क्वेश्चन आ गया, समझ में आ गया होगा क्वेश्चन कि सबसे अधिक निर्णायक युद्ध जिससे अंग्रेजों के भारत में प्रभुत्व का स्थापित किया था। ऑप्शन ए में हो जाएगा दोस्तों बक्सर का युद्ध, बी में हो जाएगा प्लासी का युद्ध, सी में हो जाएगा वांडीवास का युद्ध और डी हो जाएगा पानीपत का तीसरा युद्ध। तो आपको ध्यान में रखना है दोस्तों कि सबसे अधिक निर्णायक युद्ध में बार बार बोला जाता है कि वह बक्सर का युद्ध है। तो इसका आंसर ए राइट हो जाएगा। आपको पता होगा बक्सर के युद्ध के बारे में, और चलिए नहीं पता है तो थोड़ा इसका एक्सप्लेनेशन को समझिए। 22 अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ को डेट याद रखिएगा, जैसे 30 जून आप सत्रह सौ सत्तावन प्लासी का युद्ध, उसी प्रकार से 22 अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ बक्सर का युद्ध। एकदम डेट आप माइंड में हमेशा रखिएगा, क्वेश्चन डेट के साथ पूछा जाता है। 22 अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ को अंग्रेजों ने मीर कासिम तथा अवध के नवाब जो थे शुजाउद्दौला तथा दिल्ली के मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय के सम्मिलित सेना को बक्सर के युद्ध में परास्त किया। तो इसको ध्यान रखिएगा कि उस समय किस किस जो थे वो आपके अंग्रेजों के विरुद्ध में लड़ रहे थे। तो आपको ध्यान में रखना है कि मीर कासिम थे और उस समय अवध के नवाब शुजाउद्दौला और दिल्ली के मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय, ये सभी जो मिल करके इनको अंग्रेजों के खिलाफ लड़े थे, लेकिन इनको फिर भी परास्त होना पड़ा था। इस युद्ध में अंग्रेजों की कमान जो था वो मेजर हेक्टर मुनरो के हाथों में था। इसको भी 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 आई करके याद रखिएगा दोस्तों कि बक्सर युद्ध का जो था वो अंग्रेजों का नेतृत्व किसने किया था, तो हो जाएगा हेक्टर मुनरो ने किया था। इस युद्ध में युद्ध के परिणाम ने प्लासी के निर्णयों पर मुहर लगा थी दी, यानी कि जो प्लासी के निर्णय में जो फैसला लिया गया था इस युद्ध के बाद और क्लियर हो गया। और यहीं से देखें तो भाग्यों का अंग्रेजों का उदय होता है।
भारत में जब अंग्रेजों को चुनौती देने वाली कोई दूसरी नहीं थी, इलाहाबाद तक प्रदेश जो है अंग्रेजों का अधिकार में आ गया तथा दिल्ली का विजय मार्ग भी खुल गया। बक्सर का युद्ध भारतीय इतिहास में निर्णायक युद्ध हुआ, जिसमें पी ई रॉबर्ट्स ने बक्सर के युद्ध के बारे में कहा है कि प्लासी की अपेक्षा बक्सर को भारत में अंग्रेजी प्रभुत्व की जन्मभूमि मानना कहीं अधिक उपयुक्त है। यही यदि बक्सर के युद्ध के परिणाम को देखा जाए तो हो सकता है कि जो यहाँ प्लासी की विजय अंग्रेजों की कूटनीति का परिणाम था, वहीं बक्सर का विजय जो थे इतिहासकारों ने पूर्णतः सैनिक विजय बताया है। यानी कि हम बताए थे दोस्तों जैसे ही कि प्लासी का युद्ध जो था एक कूटनीति के तहत जो रॉबर्ट क्लाइव के द्वारा रचा गया था उसके तहत यहाँ पर जीत हासिल की थी। लेकिन बक्सर का जो युद्ध था ये वास्तविक युद्ध था, जिसमें कोई कूटनीति रणनीति नहीं थी। डायरेक्ट देखे तो युद्ध भूमि में जी बीच में हार और जीत की बात हुई थी। प्लासी के युद्ध ने अंग्रेजों के प्रभुत्व को बंगाल में स्थापित किया, परंतु बक्सर के युद्ध ने कंपनी को एक अखिल भारतीय शक्ति के रूप दे दिया। यानी कि देखिए दोस्तों तो प्लासी के युद्ध से सिर्फ बंगाल के कुछ एरिया में, प्लासी के एरिया में जो बंगाल का उसमें नवाब था वहाँ पर कब्जा हुआ था, जबकि ये देखें तो बक्सर के युद्ध से पूरे अखिल भारतीय का द्वार खुल गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न कह रहा है कि अंग्रेजी East India company के द्वारा लड़े गए निम्नलिखित युद्धों में से कौन सा सर्वाधिक निर्णायक था? ऑप्शन ए में कह रहा है बक्सर का युद्ध, बी में हो जाएगा प्लासी की लड़ाई, सी में हो जाएगा प्रथम आंग्ल सिख युद्ध और डी में हो जाएगा प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध। तो अंग्रेजी East India company के द्वारा लड़े गए सबसे देखिए दोस्तों तो युद्धों में सर्वाधिक निर्णायक युद्ध माना जाता है बक्सर का युद्ध को माना जाता है। तो इसका आंसर ए राइट हो जाएगा, 22 अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ बक्सर का युद्ध। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा युद्ध भारत में अंग्रेजों के आधिपत्य की स्थापना की दृष्टि से सबसे महत्वपूर्ण समझा जाता है? यहाँ पर ऑप्शन ए करा दोस्तों बक्सर का युद्ध, बी में करा प्लासी का, सी में करा श्रीरंगपट्टनम का और डी करा वांडीवास का। तो यहाँ भी आंसर अगर देखें दोस्तों तो आपका बक्सर का युद्ध ही आपका अंग्रेजों का अधिक स्थापित करने की दृष्टि से सर्वाधिक महत्वपूर्ण समझा माना जाता है, समझा या इसको देखा जा सकता है। तो बक्सर का युद्ध एक बहुत निर्णायक युद्ध था। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों कि बक्सर के युद्ध के समय दिल्ली का शासक कौन था? ऑप्शन ए में हो जाएगा औरंगजेब था, बी में हो जाएगा शाह आलम प्रथम, सी का रहा दोस्तों बहादुर शाह जफर और डी का रहा कि शाह आलम द्वितीय। तभी प्रश्न में बताया था दोस्तों कि बक्सर के युद्ध में अवध के नवाब शुजाउद्दौला और दिल्ली के मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय और आपके मीर कासिम में तीन लोगों ने एक साथ मिल करके लड़ा था। तो यहाँ पर आपको उस समय दिल्ली के सम्राट यानी मुगल सम्राट की बात हो रही है तो उस समय शाह आलम द्वितीय थे। तो यहाँ पर इसका आंसर डी राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है कि बक्सर की लड़ाई के समय बंगाल का नवाब कौन था? ऑप्शन ए में हो जाएगा दोस्तों सिराजुद्दौला, बी में हो जाएगा मीर जाफर, सी में हो जाएगा मीर कासिम और डी का रहा है कि नजमुद्दौला।
तो उस समय देखें दोस्तों तो बक्सर की लड़ाई के समय देखें तो बंगाल का नवाब बना दिया गया था अंग्रेजों के द्वारा, मीर जाफर को बना दिया गया था और मीर कासिम जो था वो भागा फिरा पर रहा था। और मीर कासिम क्या करते हैं दोस्तों कि मुगल दरबार में जाते हैं और मुगल दरबार में जाने के बाद सम्राट जो शाह आलम द्वितीय थे उनको और अवध के नवाब शुजाउद्दौला ये दोनों से मिलते हैं और मिलने के बाद देखें तो इन्होंने बक्सर के युद्ध के लिए बताते हैं और इसी के बाद इन लोग तीनों मिल करके बक्सर का युद्ध लड़ते हैं, जबकि उसमें बंगाल का नवाब मीर जाफर था और मीर जाफर एक शांत रूप से बैठा हुआ था अंग्रेजी के शरण में। आगे बढ़ते हैं कि बक्सर के युद्ध के समय बंगाल का नवाब जो था वो मीर जाफर था। आप कंफ्यूजन करके मीर कासिम मत मार दीजिएगा, क्योंकि मीर कासिम को उस समय तक गद्दी से हटा दिया गया था और इसी चलते वो युद्ध के लिए तैयार हो रहा था और अंग्रेजों से लड़ना चाह रहा था। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से जिस एक शासक ने East India company को दीवानी प्रदान की थी वह था। ऑप्शन ए में करा दोस्तों फर्रुखसियर, बी में करा शाह आलम प्रथम, सी में करा कि शाह आलम द्वितीय और डी करा शुजाउद्दौला। तो यहाँ पर आंसर राइट हो जाएगा दोस्तों, East India company को दीवानी प्रदान करने वाले व्यक्ति थे जो मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय थे, उन्होंने ही प्रदान किया था। क्योंकि हारने के बाद देखें तो रॉबर्ट क्लाइव ने एक संधि की थी जिसे इलाहाबाद की संधि के नाम से जानते हैं। वो भी प्रश्न आगे आएंगे तो आप पढ़िएगा तो उसमें ज़रूर मिलेगा। चलिए देखते हैं, आ ही गया शायद इसकी व्याख्या में ही है। व्याख्या में कह रहा दोस्तों कि इलाहाबाद की दूसरी संधि, तो यहाँ पर ध्यान में रखें कि इलाहाबाद की दो संधियाँ मानी जाती है और दोनों संधियाँ बड़ा निर्णायक थी और प्रश्न यहाँ से बार बार पूछा जाता है संधियाँ से संबंधित। तो इलाहाबाद की जो संधि हुई थी दोस्तों, एक हुआ था बारह अगस्त को और दूसरी संधि जो हुआ था वो हुआ था सोलह अगस्त को। अगर आप याद रख सकते हैं तो डेट भी याद रखिएगा, क्योंकि दोनों डेट में कभी-कभी प्रश्न पूछ सकते हैं। तो पहला संधि हुआ था बारह अगस्त को, जो देखिए दोस्तों तो प्रथम संधि के नाम से जाना जाता है, और दूसरी संधि जो हुआ था वो सोलह अगस्त को, जो दूसरी संधि के नाम से जाना जाता है। तो दूसरी संधि जो अगस्त दो सत्रह सौ पैंसठ के अनुसार कहा गया कि शाह आलम को अंग्रेजी संरक्षण में ले लिया गया, यानी शाह आलम समय जो मुगल सम्राट थे उसको अंग्रेजी संरक्षण में ले लिया गया तथा उसे इलाहाबाद में रखा गया। इसके बाद इलाहाबाद तथा कड़ा के जो क्षेत्र था वो नवाब ने छोड़ दिए, यानी कि यहाँ पर जो इलाहाबाद के नवाब थे उन्होंने इस क्षेत्र को छोड़ दिए थे तथा शाह आलम को मिले। और ये क्षेत्र जो थे अवध के जो समय राजा थे उन्होंने दोनों क्षेत्र को छोड़ते हैं और ये क्षेत्र देखें तो शाह आलम को मिल जाते हैं, आपका इलाहाबाद और कड़ा का क्षेत्र। इसके बाद देखें दोस्तों तो जो प्रथम संधि हुआ था बारह अगस्त सत्रह सौ पैंसठ के अपने फरमान के द्वारा मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय ने कंपनी को बंगाल, बिहार और उड़ीसा के दीवानी स्थायी रूप से दे दी। यानी कि दीवानी अधिकार होता है दोस्तों कि धन संपत्ति से संबंधित, व्यापार से संबंधित अधिकार दो प्रकार के, एक होगा दीवानी अधिकार, एक होगा फौजदारी अधिकार। फौजदारी अधिकार के मामले में लड़ाई झगड़ा, जो लड़ाई झगड़ा से संबंधित जितनी भी चीज़ें होती हैं, मारकाट, गुंडागर्दी, बलात्कार, अपराध, ये सब क्या हो जाते हैं, फौजदारी अपराध में आते हैं। और दीवानी में क्या आते हैं, पैसा संबंधित, ज़मीन से संबंधित, व्यापार से संबंधित, इन सारी मैटर जो आते हैं आपके दीवानी क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। तो यहाँ पर कहा गया कि दीवानी स्थायी रूप से दे दी गई, जिसके बदले ने कंपनी के द्वारा पैंसठ लाख रुपए दिया जाना था तथा निजाम को व्यय के लिए कंपनी को तिरपन लाख रुपए देना था। यानी कि बोला कि आप हमको बंगाल बिहार के जो है वो दीवानी अधिकार दे दीजिए। तो मुगल बादशाह ने इसके बदले में मांगा कि हमको 26 लाख रुपए जो है वो सालाना पेंशन मिलेगा, यानी पैसा देने की बात हुई कि कंपनी भाई क्षेत्र में व्यापार करे बिना टैक्स के, लेकिन कंपनी जो है उसके बदले में आपके राजा जो उसमें मुगल बादशाह थे उनको 26 लाख रुपए देंगे और निजामत व्यय के लिए आपके यानी निजामत जो उनके जो ठाठ बाट था उनके खर्चे के लिए तिरपन लाख रुपए देना था। इस समय क्या हुआ दोस्तों कि रॉबर्ट क्लाइव जो थे East India company का बंगाल का गवर्नर था। याद रखिएगा दोस्तों, इस समय देखें तो Robert Clive East India Company के बंगाल का गवर्नर था और शाह आलम द्वितीय की संपूर्ण जीवन आपदाओं से ग्रस्त रहा। तो इसको भी ध्यान रखना है कि जो रॉबर्ट क्लाइव उस समय देखे दोस्तों तो इंग्लैंड चले गए थे, लेकिन स्पेशल इस संधि करने के लिए इन लोगों से, हारे हुए लोगों के साथ, क्योंकि उस समय तो नेतृत्व आपके हेक्टर मुनरो ने किया था, सेना का नेतृत्व, लेकिन संधि करने के लिए वो लंदन से फिर यहाँ आए थे वापस, ताकि इनके ऊपर संधि किया जा सके। ऐसा रॉबर्ट क्लाइव धूर्त व्यक्ति था और वही संधि के तहत इन सारे दीवानी अधिकार को दिया गया था। इसीलिए बोला जाता है कि स्वर्ग से उतरा हुआ कोई अगर राजा था, माने कोई सेना नायक था, जननायक था, तो आपका रॉबर्ट क्लाइव था। तो इसी चलते शाह आलम देखे तो उसमें इनकी पूरी ज़िंदगी दे, देखे दोस्तों कि संपूर्ण जीवन आपदा से ग्रस्त रहा और उसे सत्रह सौ अट्ठासी ईस्वी में अंधा बना दिया गया और शाह आलम द्वितीय के समय में ही 1803 ईस्वी में दिल्ली पर अंग्रेजों का अधिकार हो गया था। और शाह आलम द्वितीय तथा उसके दो उत्तराधिकारी अकबर द्वितीय और बहादुर शाह द्वितीय East India company के पेंशन भोगी मात्र बन करके रह गए थे। तो आप पता होगा फिर ये जो East India company के जो बहादुर शाह द्वितीय थे वो अंतिम राजा हुए और यहीं से इनकी फिर देखें तो ख़त्म हो जाती। बहादुर शाह द्वितीय को देखें तो भेज जाता है, रंगून भेज दिया जाता है जो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद जहाँ पर उनकी मृत्यु हो जाती है। तो एक कहानी है, आप पूरे history को पढ़िएगा तो बहुत मज़ा आता है अगर history में आप घुसिएगा तो। चलिए आगे बढ़ते हैं प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न दोस्तों कि सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में East India company को बंगाल की दीवानी किसने प्रदान की? ऑप्शन ए में करा है Bangal ke nawab ने, बी में करा मुगल सम्राट ने, सी करा दोस्तों इंग्लैंड के शासक ने और डी करा है कि अफगान के राजा ने। तो बहुत आसान है दोस्तों कि आपके सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में जो इलाहाबाद की संधि हुई और संधि में देखें तो मुगल सम्राट के साथ संधि हुई और जिसमें बंगाल, बिहार, उड़ीसा को दीवानी अधिकार दिया गया था। तो यहाँ पर इसका आंसर बी राइट हो जाएगा।
अगला प्रश्न है दोस्तों कि किस गवर्नर के कार्यकाल में East India company को शहंशाह तथा शाह आलम के द्वारा बंगाल, बिहार, उड़ीसा में दीवानी अधिकार दिए गए? ऑप्शन ए में हो जाएगा दोस्तों लॉर्ड क्लाइव, बी में हो जाएगा लॉर्ड कॉर्नवालिस, सी में हो जाएगा लॉर्ड वेल्जली और डी का है कि लॉर्ड विलियम बेंटिंक। तो आपको यहाँ पता होगा दोस्तों कि इसका आंसर जो हो जाएगा आपका लॉर्ड क्लाइव हो जाएगा। और लॉर्ड क्लाइव ने ही बताया था इंग्लैंड से संधि करने के लिए स्पेशल आया था और इन्होंने संधि थोप करके फिर चला गया था। तो इस तरह से इसका आंसर ए राइट हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि सम्राट शाह आलम द्वितीय ने East India company को बंगाल, बिहार तथा उड़ीसा की दीवानी प्रदान की। ऑप्शन ए में हो जाएगा दोस्तों 12 अगस्त सत्रह सौ पैंसठ, बी में कह रहा है अठारह अगस्त सत्रह सौ पैंसठ, सी में कह रहा है उनतीस अगस्त सत्रह सौ पैंसठ और डी कह रहा है इक्कीस अगस्त सत्रह सौ पैंसठ। तो आपको बताया था दोस्तों कि दो संधि हुआ था, एक हुआ था 12 अगस्त को और एक हुआ था दोस्तों 16 अगस्त को। तो 12 अगस्त को जो संधि हुआ था वो शाह आलम द्वितीय के साथ हुआ था संधि, और जो 16 अगस्त को संधि हुआ था उसमें नवाब जो अवध के नवाब जो थे शुजाउद्दौला उसके साथ क्लाइव, रॉबर्ट क्लाइव के बीच हुआ था। और जो 12 अगस्त वाला संधि थी उसमें शाह आलम द्वितीय और East India company के उस समय नेतृत्वकर्ता जो थे रॉबर्ट क्लाइव उसके बीच में हुआ था। ये हुआ था 12 अगस्त सत्रह सौ पैंसठ को प्रथम संधि सम्राट शाह आलम द्वितीय के साथ। और द्वितीय संधि आपके जो हो जाएंगे अवध के जो राजा थे शुजाउद्दौला उसके साथ हुआ था। तो पहले संधि में ही दीवानी अधिकार बिहार, बंगाल, उड़ीसा को दिया गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों कि इलाहाबाद की संधि के बाद रॉबर्ट क्लाइव ने मुर्शिदाबाद का उप दीवान किसे बनाया था? यहाँ पर अगर देखिए दोस्तों तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन ए में कह रहा है मोहम्मद रज्जा खान को, बी में कह रहा है सिताब राय को, सी में कह रहा है राय दुर्लभ को और डी कह रहा है कि सैयद गुलाम हुसैन को। तो यहाँ पर हो जाएगा दोस्तों कि इलाहाबाद की जो संधि हुई उसके बाद रॉबर्ट क्लाइव ने मुर्शिदाबाद यानी बंगाल मुर्शिदाबाद अगर जानते होंगे वहाँ का उप दीवान बना दिया गया था मोहम्मद रजा खान को। तो यहाँ पर इसका आंसर ये हो जाएगा। चलिए इसकी व्याख्या को देखते हैं और क्लियर हो जाएगा। व्याख्या में करा दोस्तों कि इलाहाबाद की दूसरी संधि जो हुई थी वो हुआ था 16 अगस्त सत्रह सौ पैंसठ को। उनके अनुसार भगौड़े सम्राट शाह आलम को अंग्रेजी संरक्षण में ले लिया गया तथा उसे इलाहाबाद में रखा गया था और शाह आलम ने 12 अगस्त के फरमान के द्वारा अंग्रेजी को बिहार, बंगाल और उड़ीसा के दीवानी स्थायी रूप से दे दी, जिसके बदले कंपनी के सम्राट को देखें तो 26 लाख रुपए तथा निजामत के लिए तिरपन लाख रुपए देना था। यानी टोटल पैसा अगर देख ले दोस्तों तो ये हो जाता है आपका उनहत्तर लाख रुपए, अरे उन्यासी लाख रुपए, तो उनासी लाख रुपए देना था। तथा इस समय देखें तो कंपनी सीधे कर संग्रह करने का भार तो लेना चाहती थी और न ही उसे उसके पास से ऐसा क्षमता था, यानी कि कर उस डायरेक्ट इतना पैसा कैसे जमा करे। तो क्या किया कि यहाँ पर देखें तो कोई दीवान नियुक्त कर देना चाहता था, यानी कंपनी जो थी वो इतने सीधे रूप से कर भार नहीं लेना चाहती थी और न ही उसे अपने इस योग्य क्षम थी कि हम इतना पैसा जो है इकट्ठा कर लेंगे और ऐसा करने के लिए वर्तमान में हम सक्षम हैं। इसीलिए क्या करता है कि कंपनी ने दीवानी कार्य के लिए दो उप दीवान नियुक्त किए। इनका नाम भी याद रखिएगा दोस्तों, बंगाल के लिए मोहम्मद रजा खान तथा बिहार के लिए राजा सीताब राय। ये प्रश्न पूछा जाता है कि जब इलाहाबाद की संधि हुई तो बंगाल के उप दीवान किसे बनाया गया, तो मोहम्मद रजा खान को, और उसमें बिहार के उप दीवान बनाया गया था राजा सीताब राय को नियुक्त किया गया। मोहम्मद राजा खान जो था दोस्तों वो उप निजाम के रूप में भी कार्य करते थे और इस प्रकार समस्त दीवानी तथा निजामत का कार्य भारतीयों द्वारा ही चलता था, यद्यपि अधिकार जो था वो कंपनियों के हाथों में था। यानी कि इनको दे दिया गया और बोला गया भाई कि इतना पैसा इकट्ठा करके हमें दो, और उनके सारा नियंत्रण जो था वो किसके अंदर में था, तो सारा नियंत्रण जो था अंग्रेजों के अधीन था। यानी कहें तो अंग्रेज जो है एक भारतीय राजा को ही नियुक्त कर दिया, दीवान को नियुक्त कर दिया कि आप यहाँ पर सारे अधिकार का प्रयोग करते हुए आप हमको इतना टैक्स वसूल करके हमें दीजिए, ताकि आपकी भी यहाँ के लोगों के बीच यहाँ के राजा रहेगा तो विश्वास भी बना रहेगा और अंग्रेजी का प्रभुत्व ऊपर से उस पर हावी रहेगा, ताकि जो है हम जैसे प्रशासन चलाना चाहें वैसे चला सकें। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगले प्रश्न की ओर है कि सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में कंपनी सॉरी सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में दीवानी प्रदान किए जाने के बाद ब्रिटिश सबसे पहले निम्नलिखित में से किस पर्वतीय जनजाति से संपर्क में आए? ऑप्शन ए में कहा दोस्तों गारो जनजाति से, बी में हो जाएगा खासी और सी में हो जाएगा कुकी और डी का है टिपरा। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों सही खासी जन जनजाति, यानी गारो, खासी और जयंती आप लोग पढ़ते होंगे दोस्तों, ये पहाड़ी के नाम पर ही जनजातियों का नाम रखा गया है। जो आप मेघालय पढ़ेंगे तो मेघालय आप देखते होंगे कि मेघालय जो है वहाँ पर गारो खासी जनजातियाँ के आधार पर पहाड़ियों का नाम भी है। जब आप भूगोल पढ़ेंगे तो उसमें देखने को मिल जाए। तो खासी जनजाति जो पश्चिम बंगाल से देखें तो काफ़ी कुछ लगा हुआ था, तो इन्हीं से भेंट मुलाकात की थी। चलिए इसकी व्याख्या को देखते हैं और स्पष्ट हो जाएगा। यहाँ पर कहा दोस्तों कि बंगाल की दीवानी प्राप्त करने के पश्चात ब्रिटिश जो है सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में सिलहट आए थे और खासी जनजाति के लोग जो थे वो चावल, नमक और सूखी मछलियों के बदले जो है रेशम, सूत्री जो सूती सामान था, लोहा, मोम, मधु एवं सींग का व्यापार करने हेतु सिलहट की सीमा पर पहुँच में आते थे। यानी कि वहाँ देखिए दोस्तों तो इन लोग वहाँ तक पहुँचा दिए जाते थे, पहुँचाया जाता था इन लोगों के द्वारा, खासी जनजातियों के द्वारा, और उनके बदले में उनको चावल, नमक ये सब सूखी मछली दे दिया जाता था अंग्रेजों के द्वारा। इसके देखिए दोस्तों तो खासी पर्वत में पाए जाने वाले चूना पत्थर का उपयोग जो है तब बंगाल में चूना पत्थर की मांग की पूर्ति हेतु भी किया जाता था। अतः कुछ समय पश्चात East India company के ब्रिटिश अधिकारी जो है चूना पत्थर का व्यापार करने लगे, जिसे वे खासी जनजाति से संपर्क में आए। तो ये समझ में आ गया होगा दोस्तों, या इस लेवल को क्वेश्चन है और थोड़ा डीपली क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न दोस्तों कि अठारहवें शतक में भारत में लड़े गए युद्धों का निम्नलिखित में से सही कालानुक्रम कौन सा है?
ऑप्शन ए में कह रहा है दोस्तों को वांडीवास का युद्ध, फिर बक्सर का युद्ध, फिर अंबार का युद्ध, फिर प्लासी का युद्ध। बी में कह रहा है दोस्तों कि पहले अंबार का युद्ध हुआ, फिर प्लासी का युद्ध, फिर वांडीवास का युद्ध, फिर बक्सर का युद्ध। सी में कह रहा है दोस्तों पहले वांडीवास का युद्ध, प्लासी युद्ध, फिर अंबार युद्ध, फिर बक्सर युद्ध। डी में कह रहा है दोस्तों कि अंबार युद्ध, बक्सर युद्ध, वांडीवास और प्लासी का युद्ध। तो प्लासी प्लासी जो लास्ट में तो ऐसी गलत दिख रहा है दोस्तों, और यहाँ पर अब दो में देखना है तो वांडीवास का युद्ध और फिर प्लासीवास का युद्ध, ये भी गलत हो जाएगा क्योंकि वांडीवास का युद्ध जो है दोस्तों वो प्लासी युद्ध के बाद हुआ था, तो ये भी गलत हो जाएगा। इस तरह से अगर देखें तो आपका बी सही हो जाएगा कि पहले जो होता है दोस्तों अंबार का युद्ध, अंबार का युद्ध हुआ था दोस्तों सत्रह सौ उनचास में, फिर प्लासी का युद्ध देखें तो सत्रह सौ सत्तावन में, फिर वांडीवास का युद्ध होता है दोस्तों आपका सत्रह सौ साठ में, और बक्सर का युद्ध सत्रह सौ चौंसठ में हुआ था। तो इस तरह से बी आपका सही हो जाएगा। इसकी व्याख्या को देख लेते हैं क्या है। व्याख्या में करा दोस्तों कि अठारहवीं शताब्दी में भारत में लड़े गए प्रश्नगत युद्धों का सही कालानुक्रम इस प्रकार है। पहला करा दोस्तों अंबर का युद्ध। अंबर का युद्ध हुआ था दोस्तों अगस्त सत्रह सौ उनचास ईस्वी में। इसमें हुआ था कि मुजफ्फर जंग और चंदा साहब तथा फ्रांसीसियों की संयुक्त सेना ने वेलूर के समीप, ये वेलूर जो है दोस्तों ये कर्नाटक में है, तो वेलूर के समीप अंबर या जिसको अंबूर कहा जाता है, अंबूर नाम के स्थान पर कर्नाटक के जो नवाब थे अनवरुद्दीन को पराजित कर उसकी हत्या कर दी तथा मुजफ्फर जंग जो था वो दक्कन का सूबेदार बन गया तथा इस उपलक्ष्य में उसने अपने हितकारी डुप्ले को कृष्णा नदी के दक्षिणी भाग के मुगल प्रदेशों गवर्नर को नियुक्त कर दिया गया तथा उत्तरी सरकार के कुछ जिलों भी फ्रांसीसियों को दे दिए। इसके अतिरिक्त देखें दोस्तों तो मुजफ्फर जंग की प्रार्थना पर एक फ्रेंच सेना की टुकड़ी भी बुक्सी के नेतृत्व में हैदराबाद में तैनात कर दी गई। तो अंबर का युद्ध देखें तो इस तरह से हुआ था। आइए बढ़ते हैं अब प्लासी का युद्ध। प्लासी का युद्ध हुआ था सत्रह सौ सत्तावन में और प्लासी के युद्ध में बोला जाता है कि अंग्रेजों तथा Bangal ke nawab सिराजुद्दौला के मध्य हुआ था। इसमें युद्ध के परिणाम स्वरूप अंग्रेजों पूरे बंगाल पर नियंत्रण हो गया और क्लाइव ने मीर जाफर को बंगाल का नवाब बनाया और नवाब बनने के बाद मीर जाफर ने अंग्रेजों को उनकी सेनाएं के लिए 24 परगनों की जिम्मेदारी से पुरस्कृत किया और क्लाइव को देखें तो दो लाख चौंतीस हज़ार पाउंड की निजी भेंट भी दी। ये कौन दिया था दोस्तों? तो ये सब देने वाले थे आपका मीर जाफर थे, जिन्होंने आपके राजा जो थे सिराजुद्दौला उसके खिलाफ गद्दारी किया था, जिसके चलते युद्ध हार गए थे। और यहाँ पर देखिए तो वांडीवास का युद्ध हुआ था दोस्तों जनवरी 1760 जी में, जो अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के मध्य लड़ा गया था। युद्ध में देखिए तो फ्रांसीसी पराजित हुए, अंग्रेजी सेना का नेतृत्व सर आयरकुट ने, जबकि फ्रांसीसी सेना का नेतृत्व काउंट डी लाली ने किया था। ये दोनों का नाम याद रखिएगा, पूछा जाता है कि वांडीवास के युद्ध में अंग्रेजी नेतृत्व किसने किया था, तो आयरकुट ने किया था और फ्रांसीसी नेतृत्व जो था वो काउंट डी लाली ने किया था।
आपका बक्सर का युद्ध सत्रह सौ चौंसठ में हुआ था, जिसमें मीर कासिम, अवध के नवाब और शुजाउद्दौला एवं मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय की संयुक्त सेना ने अंग्रेजों के मध्य युद्ध में अंग्रेजों के अंग्रेज जो है विजयी रहे। इसके बीच में युद्ध हुआ, अंग्रेज जो थे वो विजयी रहे। और इस युद्ध में देखें तो अंग्रेजी सेना का नेतृत्व हेक्टर मुनरो ने किया था और बक्सर के युद्ध ने प्लासी के निर्णय पर मोहर लगा दी। तो इस प्रकार देखें दोस्तों तो आपका आंसर बी सही था, यानी पहले जो होता है अम्बार का युद्ध, फिर प्लासी का युद्ध, फिर वांडीवास का, फिर बक्सर का युद्ध। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है कि उस फ्रांसीसी सेनापति का नाम बताइए जो 1760 के वांडीवास युद्ध में पराजित हुआ। तो देखिए क्वेश्चन आ ही गया कि फ्रांसीसी जो युद्ध हुआ था दोस्तों, फ्रांसीसी और अंग्रेजों के मध्य जो वांडीवास का युद्ध हुआ था उसमें फ्रांसीसी नेतृत्व किसने किया था। ऑप्शन ए में हो रहा है दोस्तों काउंट लाली ने, बी में कहा है दोस्तों फ्रांसीसी मार्टिन ने, सी करा कि डुप्ले ने और डी करा उपयुक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पर इसका आंसर राइट हो जाएगा दोस्तों कि काउंट डी लाली ने 1760 के वांडीवास का युद्ध जो है फ्रांसीसियों के तरफ से किया था, जबकि अगर यहाँ पर देखें तो अंग्रेजों का नेतृत्व हेक्टर मुनरो ने किया था। अरे सॉरी दोस्तों, ये आयरकुट ने किया था, उसका नेतृत्व अंग्रेजों की तरफ से आयरकुट ने किया था, आयरकुट और हेक्टर मुनरो तो आपके बक्सर युद्ध में नेतृत्व किया था। चलिए बढ़ते हैं आगे में। अगला प्रश्न है दोस्तों, वांडीवास का युद्ध 1760 में हुआ था। ऑप्शन ए करा कि फ्रेंच ने ब्रिटिश को हराया, बी में करा दोस्तों ब्रिटिश ने डच को हराया, सी करा कि ब्रिटिश ने फ्रेंच को हराया और डी करा है कि डच ने ब्रिटिश को हराया। तो बहुत आसान है कि वांडीवास का युद्ध जो होता 1760 में हुआ था, जिसमें ब्रिटिश ने फ्रेंच को हराया था। और यहीं से देखें तो फ्रेंच सत्ता की जो ये स्थापना थी, आधिपत्य थी, वो समाप्त हो गई और ब्रिटिश सत्व ने ब्रिटिश व सत्ता की स्थापना यहीं से और बढ़ गई और उनकी और शक्तिशाली हो गई। वांडीवास के युद्ध के बाद फ्रांसीसियों का दमन होना शुरू हो गया था। चलिए ये लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, शायद एक और क्वेश्चन है, चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है। ऑप्शन ए में करा दोस्तों बक्सर का युद्ध मीर जाफर के विरुद्ध क्लाइव। तो यहाँ पर अगर देखेंगे दोस्तों आपके तो ये जो है गलत हो जा रहा है कि बक्सर का युद्ध में सही सम्मिलित नहीं होगा कि बक्सर का युद्ध में मीर जाफर विथ क्लाइव, ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि उस समय आपके बक्सर के युद्ध में मीर जाफर तो लड़ा ही नहीं था। उस समय कौन था दोस्तों, तो मीर कासिम था। और कौन थे दोस्तों, तो शुजाउद्दौला थे और शाह आलम द्वितीय थे। वांडीवास के युद्ध में होगा फ्रांसीसी विरुद्ध East India company, थे तो बिल्कुल सही दिख रहा है। सी में कहा दोस्तों कि चिलियावाला का युद्ध में डलहौजी के विरुद्ध मराठे, ये भी गलत हो जाएंगे। और डी कह रहा है खुर्दा का युद्ध में निजाम के विरुद्ध East India company, तो ये भी गलत है। तो बी आपका सही हो जाएगा दोस्तों कि वांडीवास के युद्ध में फ्रांसीसी के विरुद्ध जो है East India company और चिलियावाला युद्ध और खुर्दा का युद्ध। आइए इसकी व्याख्या को देखते हैं, क्लियर हो जाएगा। बक्सर के युद्ध का रहा दोस्तों की 22 अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी को अवध के नवाब सिराजुद्दौला, मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय तथा मीर कासिम के संयुक्त सेना ने अंग्रेजों के मध्य हुआ था। वांडीवास का युद्ध जो हुआ था दोस्तों वो 22 जनवरी 1760 को अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के मध्य हुआ था।
इस युद्ध में देखें तो फ्रांसीसी जो है वो पराजित हुए थे और यही पराजय भारत में उनके पतन की शुरुआत थी, यानी फ्रांसीसी धीरे धीरे यहाँ से फिर पतन होना शुरू हो गया था। चिलियावाला का युद्ध जो हुआ था दोस्तों वो तेरह जनवरी अठारह सौ उनचास में लड़ा गया था और इस युद्ध में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व जो है वो लॉर्ड गफ ने किया था तथा सिख सेना शेर सिंह के नेतृत्व में लड़ी थी, जिसमें देखें दोस्तों तो सिखों लोग की हार हुई थी तथा यह युद्ध जो था अनिर्णीत समाप्त हुआ, यानी कोई निर्णय नहीं हुआ था। फिर भी देखें तो कहीं ना कहीं अंग्रेजों का ही यहाँ पर आधिपत्य स्थापित हुआ था। और देखिए दोस्तों तो आपका जो लॉर्ड डलहौजी का जो नीति था, हड़प नीति, उसके तहत कुछ क्षेत्रों को अपने अधीन कर लिया था। इस युद्ध के समय देखें दोस्तों तो भारत के गवर्नर जनरल लॉर्ड डलहौजी था। अब देखें, अब आपका बढ़ते हैं खुर्दा का युद्ध। खुर्दा का युद्ध हुआ था दोस्तों सत्रह सौ पंचानवे ईस्वी में, जिसमें निजाम के विरुद्ध मराठा द्वारा लड़ा गया था, जिसमें देखें तो निजाम की हार हुई थी, इसमें निजाम की हार हुई थी, अतः स्पष्ट है कि ऑप्शन बी आपका सही हुआ है। चलिए लास्ट प्रश्न देखते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न करेंगे निम्न में से किसने भारत में अंग्रेजों का सर्वाधिक विरोध किया? ऑप्शन ए में करा मराठा ने, बी में हो जाएगा मुगल ने, सी में हो जाएगा राजपूत ने और डी हो जाएगा सिख ने। तो यहाँ पर अगर देखें दोस्तों तो सबसे अधिक किसी ने अगर इन लोग का विरोध किया था अंग्रेजों का तो वो किए थे आपके मराठा लोग, जो अंतिम सांस तक लड़े थे। और इनके देखे तो दक्कन वाले क्षेत्र में इनकी इतनी साहस नहीं हुई थी कि अंग्रेज वहाँ पर घुस के अपनी सत्ता स्थापित कर सके। तो इस तरह से आपका यहाँ पर ए सही हो जाएगा। आइए बढ़ते हैं इसकी व्याख्या में। व्याख्या करा दोस्तों कि भारत में अंग्रेजों का सर्वाधिक विरोध जो है वो मराठा द्वारा किया गया था और तीन आंग्ल मराठा युद्ध के बाद ही मराठा शक्ति को दबाया जा सका। मुगल साम्राज्य के खंडहरों पर मराठों ने अपना साम्राज्य आधारशिला रखी थी, यानी कि मुगल सम्राट धीरे धीरे विलुप्त हो रहा था। उस दौरान देखें तो विलुप्त के कगार में, खंडहर बन चुके के करार में मराठों ने अपने साम्राज्य का आधारशिला रखा था और इन्हीं परिस्थितियों में है अंग्रेजों ने भी इसका लाभ उठाया। प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध में अंग्रेजों को मुंह की खानी पड़ी थी, यानी अंग्रेजों की प्रथम मराठा युद्ध में हार हुआ था और सालबाई संधि के तहत देखें तो प्रथम युद्ध भी समाप्त हुआ था, बंद हुआ था। दूसरा में कहा दोस्तों कि वेल्जली ने 1802 ईस्वी में अपने सहायक संधि के जाल में पेशवा को बांधा बांध लिया, यानी ऐसा जाल बिछाया और सहायक संधि जो था दोस्तों वो थोप दिया गया 1802 ईस्वी में। आप सहायक संधि पेश सुनते होंगे तो सहायक संधि के तहत जा इनको फंसाया गया मराठाओं को, पेशवा को। और 1818 ईस्वी में लॉर्ड हेस्टिंग ने मराठों की रही शक्ति को समाप्त कर दिया और ब्रिटिश स्वराज्यता की स्थापित कर दी। तो इस तरह से ब्रिटिश साम्राज्य भी मराठा साम्राज्य जो था वो ब्रिटिश के अधीन हो गया था 1818 में और यह समाप्त हो जाती है। तो इस तरह से देखें दोस्तों तो ये टोटल जितने भी प्रश्न थे आपके जो Bangal ke nawab से संबंधित और ब्रिटिश सेना से संबंधित ये समाप्त होते हैं, यानी East India company और Bangal ke nawab. अगला जो टॉपिक होगा क्षेत्रीय राज्य पंजाब और मैसूर, जो छोटे छोटे राज्य थे उनसे संबंधित जो सिख विद्रोह वगैरह हुआ था तो उससे संबंधित भी लगभग बाईस से पच्चीस क्वेश्चन है दोस्तों, उसको अगले टॉपिक में लेकर के आ रहे हैं। इस तरह से बारी बारी से टॉपिक कवर कराएंगे, आप लोग पढ़ते रहिए और मस्त है। एक जो है इसमें क्वेश्चन जो होता है ghatna chakra का स्टैंडर्ड क्वेश्चन होता है, आप बनाइए और मज़ा आएगा। और सही में अगर आप पढ़ रहे होंगे तो बहुत मज़ा आएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगा होगा तो दोस्तों तक भी शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिएगा। जय हिंद दोस्तों।